इस फील्ड के होते हुए स्ट्राइक रोटेट करने में आसानी होनी चाहिए काफी तेद ओड लगाई है पहले रन के लिए क्या दो रन मिलेंगे यहाँ पर सम्स के बहुत करीब थी यह थो बढ़िया फील्डिंग ओ नहीं हाथों से फिसल गई गेन खराब फील्डिंग ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप फूल्डा और चौका बटोरा लेबाद फिर से बाउंडरी की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं बढ़िया शॉर्ट टाइमिंग इतनी अच्छी नहीं तीन रन मिल सकते हैं यहां पर और सटिक थ्रो की अपेक्षा थी यहां पर तेज गेन बाजी को खेला फसंद करते हैं यह बल्ले बाज आसानी से खेला एक रन के लिए वाइड थ्रो खेलारी द्वारा बढ़िया चार रन गेन बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तैपा दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही होने चौका बहतरी शौर्ट बल्ले बाज द्वारा गेन बाज को अपनी लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा हमा में खेला है ये शौर्ट कैच द्रॉप मौका बनाया जरूर था गेन बाज ने लेकिन फील्डर ने निराश कर दिया बढ़िया अर्चा तक खूबसूरत शौर्ट देखने मिले इस पारी में लाजवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूंडा और चौका बटोरा थमाकेदार बल्ली बाजी का प्रदर्शन दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही होने उठा के मारा है और याओ गजब की फुर्दी दिखाई है फिल्डर ने यहां पर बहुत शांदार कैज पकड़ा बल्ले बास बिविलिन का लंबा रस्ता तैय करते हुए बहुत अच्छा जजच किया कैज को मसा आता है इनको फिल्डिंग करता देख अच्छी अकुरिसी दिखा रहे हैं गे इन बाद अपने स्पेल में क्या पने खेल दिया है क्या दूसरा रंचुरा पाएंगे बहतर इन रनिंग बिट्विन दो विकर दोनों बल्ले बास उनके बीच बढ़िया खेला आसानी से दोरान मिल सकते हैं आसानी से एक दाथर ईची आंप। भांप। जासम और अम्दा दिफेंस काफी संबल कर खेल रहे हैं बल्लिबास लंबी इनिस खेला चाहते हैं अच्छा शौर्ट दो रन मिल सकते हैं किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतु पूर होते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए अच्छा थ्रो फील्डर का अच्छा शौर्ट बस सिंगल ही मिलेगा सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है स्टाम्स के बहुत करीब थी ये थ्रो बढ़िया फील्डिंग ये पिछ मेरे इसाफ से काफी बैलेंस लग रही है बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए बहुत अच्छी रनिग ब्विकेट्स बहुत रिन रनिग ब्विकेट्स दोनों बल्लेबाज उनके बीच आसानी से खेला एक रन के लिए अच्छा शॉर्ट पर सीधा फील्डर के हाथों में अच्छा शॉर्ट बहतरीं टाइमिंग छे रन के लिए अवामेदी माराई अवामेदी माराई गमाल गए शॉर्ट चौका मिलेगा बल्ले बास को यहाँ जोश में खोश नहीं गवाना चाहिए उठा के मारा है अवामेदी मारा व्रेशना चाहिए अवामेदी माराई कर दॉर्ट प्रहाँ हुआँ लिए मारा छॉर्ट भड्रेशना चाहिए अवामेदी माराई धीमी गेंद इस पिछ पे अच्छा विकल्प होगा तगडा शॉट गॉन्फिडेंस बर्पूर जब ये मारना शुरू करते हैं तो इनको रोकना बहुत मुश्किल हो जाता है ड्रॉप बल्ले बाज को फसा लिया था इस मौके पे गेंद बाज ने लेकिन कैच पकटने में खिलारी असमर्थ रहे मिल गया हुई के वाह किस तेजी के साथ कैच पकटना है खिलारी ने इसा नगा मानो बिजली के रफ्तार है इनके पास पविलिन के और जातो ओए बल्ले बाज बड़े हताश चत्वराई से गेंद बाज ही कर रहे हैं गेंद बाज सबर्दस शॉट कोई नहीं रोक पाएगा इस गेंद को बाउंडरी जाने से बड़िया फार्म में लग रहे है बल्ले बाज और बॉल सीधा फिल्डर के पास और ये आउट इस विकेट की तलाश थी ने कैप्टन काफी खुश गेंद बाज से पविलिन के और जाते हुए बल्ले बाज बड़े हताश कप्तान ने बड़िया फील लगाई है और गेंद बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बाजी कर रहे है फील्डरों के बीज गैप ढूलने में काम्याब चार रन के लिए झाल एकल से मसेट ुश रओ किस को भी खायँ सब्सक्ष्षण खायँ ओवर दो विकेड गेंद बाजी करने का निर्ण नहीं तमदार शॉर्ड और ये चाटका आसानी से खेला एक रन के लिए अच्छा शॉर्ड बस सिंगल ही मिलेगा सिंगल लेकर बले बाद अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं क्याप में खेल दिया है क्या दूसरा रन्चुरा पाएंगे ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने पाल पाल बच्छे बले बाद बैटरी गेन बादी क्यां बादी बले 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 बलत रचित कழ decision on the brilliant performance we must know what was the plan for today's match um I felt I was in top form today and I'm really glad I could contribute to versa team